गर्मियों का सीजन शुरू हो रहा है। अगर आपका प्लान इन गर्मियों में किसी हिल स्टेशन पर घूमने का है तो आप हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला में घूम सकते हैं और अपनी छुट्टियां एंजॉय कर सकते हैं। यहाँ पर mall road, Ridge and Scandal Point, Jakhu temple व कुफरी ऐसे स्थान हैं जहाँ पर जाकर आप मंत्रमुग्ध हो जाएंगे। दिल्ली से शिमला की दूरी लगभग साढ़े तीन सौ किलोमीटर दूर है। दिल्ली से Shimla by train, taxi, flight और बस सभी चीज़ों से जा सकते हैं। शिमला में रेलवे स्टेशन व एयरपोर्ट दोनों ही हैं। दिल्ली से शिमला के लिए कोई डायरेक्ट ट्रेन नहीं है। इसके लिए आपको दिल्ली से कालका ट्रेन से आना होगा। कालका देश के सभी मेजर रेलवे स्टेशनों से कनेक्ट है। कालका से शिमला बाई ट्रेन, टैक्सी व बस तीनों से ही पहुंच सकते हैं। हिमालयन क्वीन कालका से शिमला जाने के लिए भारतीय रेलवे की एक ऐसी टॉय ट्रेन है जो आपके सफ़र को और भी मज़ेदार बना देगी। यह ट्रेन छियानवे किलोमीटर दूर की दूरी 102 सुरंगों व बयासी पुलों से होकर पूरी करती है। यह rail route Guinness book of world record द्वारा विश्व रिकॉर्ड से सम्मानित किया गया है। यह रेलवे रूट यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में भी शामिल है। इस ट्रेन का सफ़र लगभग साढ़े पाँच घंटे का है, लेकिन ये साढ़े पाँच घंटे आपकी ज़िंदगी के सबसे यादगार पलों में शामिल हो जाएंगे। यह ट्रेन पाइन ओक व देवदार की सुंदर वादियों से गुजरती है तथा साथ ही पहाड़ों के खूबसूरत नज़ारों के दर्शन भी कराती है। इस ट्रेन का रोमांचक व आनंददायक सफ़र कालका से साढ़े बारह बजे शुरू होता है और शाम साढ़े पाँच बजे यह ट्रेन शिमला में अपने लास्ट डेस्टिनेशन पर पहुंचती है। शिमला पहुंचकर अपने होटल में चेक इन करने के बाद माल रोड, लक्कड़ बाजार, the Ridge and Scandal Point और क्राइस्ट चर्च पर अपनी शाम बिताएं। यह आपके जीवन के सबसे अनमोल पलों में से एक पल होगा। माल रोड यह एक ऐसी जगह है जो यहाँ आने वाले पर्यटकों को अपनी ओर आकर्षित करती है। माल रोड से प्राकृतिक सुंदरता का एक अलग ही दृश्य दिखता है। लक्कड़ बाजार यह एक पॉपुलर शॉपिंग प्लेस है। यहाँ से आप लकड़ी से बनी हुई चीजें किसी को गिफ्ट करने या अपनी शिमला विजिट की यादगार निशानी के तौर पर खरीद सकते हैं। The ridge यह एक खुली जगह है जो ईस्ट में लक्कड़ बाजार व वेस्ट में स्कैंडल पॉइंट से मिलती है। स्कैंडल पॉइंट यह माल रोड के सेंटर में है और मार्केट के पास है। स्कैंडल पॉइंट माल रोड की सबसे ऊंची जगह है। क्राइस्ट चर्च यह उत्तर भारत का दूसरा सबसे पुराना चर्च है। यह रिज के पास ही स्थित है। यह थ्री इडियट फिल्म में दिखाया गया था। दूसरे दिन की शुरुआत समर हिल्स से करें। यह शिमला की सात मुख्य हिल्स में से एक है। यहाँ से आप सनराइज और सनसेट दोनों का आनंद बहुत अच्छे से ले सकते हैं। चाडविक फॉल यह समर हिल के पास है। कुफरी यह शिमला से लगभग पंद्रह किलोमीटर दूर है। कुफरी एप्पल के बगीचों से घिरा हुआ एक स्थान है। यहाँ आप सर्दियों में स्कीइंग का आनंद ले सकते हैं। यह एक अच्छा पिकनिक स्पॉट होने के कारण आप यहाँ गर्मियों के दौरान पिकनिक भी मना सकते हैं। आप यहाँ हॉर्स राइडिंग भी कर सकते हैं।
कुफरी के अन्य दर्शनीय स्थलों में आप Maheshwari temple, Mahas peak, Nag temple, Phagu valley, Kufri fun world इत्यादि जगहों का आनंद उठा सकते हैं। ग्रीन वैली, यह शिमला और कुफरी के बीच में है। यह बहुत ही खूबसूरत प्लेस है। यहाँ पर आप फोटोग्राफी का मजा ले सकते हैं। यह फोटोग्राफी के लिए बेस्ट प्लेस है। जाखू हिल, यह शिमला की सबसे ऊंची चोटी है, इसलिए यहाँ के आसपास का दृश्य बहुत ही मनोहर दिखाई देता है। यदि आप एक नेचर लवर हैं या फिर एडवेंचर लवर हैं या फिर आप धार्मिक आस्था रखने वाले व्यक्ति हैं तो यह प्लेस शिमला की सबसे बेस्ट प्लेस है। यदि आप एक नवविवाहित कपल्स हैं तो आप यहाँ अपने पार्टनर के साथ यहाँ की हसीन व रोमांटिक वादियों में क्वालिटी टाइम स्पेंड कर सकते हैं। यदि आप एडवेंचर लवर हैं तो आप यहाँ ट्रैकिंग के साथ साथ नेचुरल ब्यूटी का आनंद भी उठा सकते हैं। यदि आप धार्मिक आस्था रखने वाले व्यक्ति हैं तो यहाँ पर एक मंदिर भी है जिसे जाखू टेम्पल कहते हैं। यहाँ हनुमान जी की विशाल प्रतिमा स्थापित है। निश्चित ही यह जगह आपको शिमला के बेस्ट प्लेस में से सबसे अच्छी लगेगी। दोस्तों, शिमला में इतना सब कुछ घूमने के बाद अब बात करते हैं एक्सपेंस की।
दिल्ली से शिमला का फेयर 1200, होटल 2000, फूडिंग 1600, लोकल कन्वेंस 1000, तो टोटल कॉस्ट पर पर्सन आ जाएगी अड़सठ सौ रुपये। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करें। आगे और ऐसी वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। Thanks for watching.